अमेरिका ने पाकिस्तान को बताया सबसे खतरनाक देश। अमेरिकी राष्ट्रपति ने पाकिस्तान के लिए ऐसा क्यों कहा? अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने पाकिस्तान को लेकर एक मंच से एक ऐसा बयान दे दिया है जिसे सुन पाकिस्तान सन्न रह गया है। जो बाइडेन के उस बयान के बाद पाकिस्तान के सियासी गलियारों में हंगामा मच गया है। जो बाइडेन ने पाकिस्तान को दुनिया के कुछ सबसे खतरनाक देशों में से एक कहा है, यानी अमेरिका के मुताबिक ये वो देश है जो दुनिया के सामने कभी भी बड़ा संकट बन सकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यह बयान डेमोक्रेटिक पार्टी की कांग्रेस अभियान समिति के एक समारोह में दिया। इस समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कुछ देशों के अलावा पाकिस्तान का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है, जिसके पास परमाणु हथियार तो हैं, लेकिन बिना किसी उचित सुरक्षा के। ऐसे में वो किसी बड़े संकट की वजह बन सकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति के ऐसे बयान के बाद दुनिया में पाकिस्तान अचानक चर्चाओं में आ गया है। उसकी परमाणु संपन्नता से जुड़ी व्यवस्थाओं को लेकर भी सवाल उठने लगे हैं। उधर पाकिस्तान अमेरिकी राष्ट्रपति के बयानों से सकते में दिखाई दे रहा है। इसे लेकर वो कुछ तिलमिलाया हुआ भी दिखाई दे रहा है। बाइडेन के बयान पर पाकिस्तान के सियासी गलियारों में खलबली मच गई है। इस पर गहरी नाराजगी भी जताई जा रही है। इसे लेकर ताजा अपडेट्स और जियो न्यूज की रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बात पर खफा हुए पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने शनिवार को कहा, देश की परमाणु क्षमता को लेकर दिए गए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के बयान पर अमेरिकी राजदूत को तलब करने का फैसला किया है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान अमेरिकी राष्ट्रपति के ऐसे बयान पर अपना कड़ा विरोध दर्ज कराएगा। जियो न्यूज ने पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो के हवाले से बताया कि उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान अपने परमाणु शस्त्रागार की रक्षा करना जानता है। साथ ही उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपनी अखंडता की सुरक्षा सुनिश्चित करने में भी सक्षम है। इस बीच बिलावल भुट्टो ने भारत का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि अगर सवाल उठाए जाने हैं तो ये भारत के परमाणु हथियारों पर उठाए जाने चाहिए, न कि पाकिस्तान के ऊपर। गौरतलब है कि अमेरिकी राष्ट्रपति ने एक कार्यक्रम में दुनिया की बदलती जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस पर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि उन्हें लगता है कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है, क्योंकि उसके पास परमाणु हथियार हैं, लेकिन बिना किसी सुरक्षा के हैं। बाइडेन के इस बयान पर पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की ओर से भी बेहद तल्ख टिप्पणी सामने आई। उन्होंने ऐसे बयान के लिए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने इसे पाकिस्तान की कमजोर और लचर विदेश नीति का परिणाम बताया, जिससे दुनिया में पाकिस्तान के लिए ऐसी बातें कही जा रही हैं। इमरान खान ने ट्वीट किया कि बाइडेन की ऐसी टिप्पणी के बाद पाकिस्तान की मौजूदा सरकार ने अपनी अक्षमता के सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।